आज हम सिखेंगे विकास से संबंदित कुछ महत्वपूर्ण बाते तथा वनशागत और उपार्जत लक्षणों के बारे में तीन दश्मलव पांच बिलियन वर्ष पहले पृत्वी पर जीवन नहीं था लेकिन आज पृत्वी पर पादपों और जन्तुओं की करोडों स्पीशीस उपस्थित है इनमें सरल्तम जीव जैसे जीवानू से लेकर जटल शारिरिक संगठन वाले जीव जैसे मनुष्य सम्मिलित है इनमें कई जिव जवाला मुखी जैसे अत्यधिक उश्म स्थानों पर तदा कई जिव पृत्वी के दुरूओं जैसे अत्यधिक थंडे स्थानों पर उपस्थित है आपके विचार में पृत्वी पर इतनी सारे जैव विविदिता किस प्रकार उत्पन्न हुई होगी? सोचिए सोचिए इसका जवाब हमें विकास यानि इवल्यूशन के अध्ययन से प्राप्त होता है यह पता करने के लिए कि जीवों के उत्पत्ति किस प्रकार होई है हमें समय में पीछे जाते हुए विविन स्पेशीस के उत्पत्ति किस प्रकार होई यह जानना होगा इसे समझने के लिए हम जीवों के बहाय आकरती तथा व्यवहार को आधार मानते हैं किसी जिव के भाय आकरिती तथा व्यवार का विवरण उसका अभिलक्षन यानि characteristics कहलाता है उधारण के लिए विविन जीवों के चार पाध होते हैं यह एक अभिलक्षन है पाधप प्रकार संसलेशन कर सकते हैं यह भी एक अभिलक्षन है हम समान अभिलक्षनों के आधार पर जीवों का वरगी करण कर सकते हैं उधारण के लिए सभी जीवों का शरीर कोशिकाओं से बना है इसलिए हम सभी जीवों को पहले स्तर पर रख सकते हैं अगली स्तर पर हम ऐसे अभिलक्षन देखेंगे जो अधिक्तम जीवों में उभैनिष्ठ है, सभी में नहीं, जैसे अधिक्तम जीवों की कोशिकाओं में केंद्रक होता है, लेकिन जिवानों की कोशिकाओं में केंद्रक नहीं होता, फिर हम उन जीवों में जिनके केंद्रक ह को एक कोशिक जीव और बहुकोशिक जीव इन समुहों में वर्गीकरत करेंगे। अगले स्तर पर हम बहुकोशिक जीवों का वर्गीकरण प्रकार संसलेशन के आधार पर कर सकते हैं। फिर हम अगले स्तर पर शरीर संडचना को ध्यान में ले सकते हैं। इस तरह यहां आप एक पदानुक्रम विक्सित होता देख सकते हैं, जहां एक जैसे जीवों को एक समुह में रखा गया है। यह पदानुक्रम हमें एक ऐसी स्थिती में ले जाएगा, जहां हमें ग्याद होगा कि जीवन की उत्पत्ती अजयव पदार्थों से हुई है। सुक्ष में परिवर्थन आए हैं और इसके परिणाम स्वरुप विबिनताओं के उत्पत्ती हुई है, जिससे विबिन स्पीशीस उत्पन्न हुई। हम यह भी देख सकेंगे कि प्रकृती में आने वाले परिवर्थनों के लिए वे स्पीशीस जो अनुकूल थी बच गई, जबकि स्पीशीस जो अनुकूल न थी उनका विनाश होता गया। जीवों में पीडी दर पीडी धीमिगती से होने वाले परिवर्थन को ही हम विकास यानी इवलूशन कहते हैं। अत्यधिक सरल है, लेकिन कुछ जिवानु अत्यधिक गर्मी में जीवित रह सकता है, मनुश्य नहीं। तो क्या यह कहना उचित होगा कि मनुश्य जिवानु से अधिक प्रगत या विक्सित है, इस पर अपने दोस्तों के साथ चर्चा कीजिए। अब आईए विकास के एक और पहलो की चर्चा करें। कुछ लक्षणों जैसे उचाई, नाक का आकार, वर्नांधता, डिंपल का एक पीडी से दूसरी पीडी पारगमन होता है। ऐसे लक्षण वनशागत लक्षण यानि Inherited Traits कहलाते हैं। वनशागत लक्षण जैव की जननकोशिका यानि युगमकों की DNA में संगठित होते हैं। इसलिए इनका पीडी दर-पीडी पारगमन होता है जो जैव को विकास की और ले जाते हैं। वे लक्षण जैसे रित्यकला, वजन, बालों का रखरखाव जिन्हें जिव अपने जीवनकाल में अरजित करता हैं। नहित सूचना में कोई भी परिवर्दन नहीं होता। इस तरह जनन के दोरान एक पीडी से दूसरी पीडी को उपारजित लक्षणों की वनशागती नहीं होती। क्यानि कि इन लक्षणों का पीडी दर-पीडी पारगमन नहीं होता। चुकि उपारजित लक्षणों की वनशागती नहीं होती। इसलिए हम इन उपारजित लक्षणों से काईक उतकों में आय परिवर्थन को विकास नहीं कह सकते। इस तरह से ये लक्षण जिव को विकास की ओर नहीं ले जाते। अब आपके लिए एक दिल्चस्प सवाल। यदि राहुल के माता-पिता की कर्णपाली जुड़े हुए हैं तथा वे दोनों अच्छे तैराक हैं तो राहुल के संदर्भ में क्या सत्य हैं। सोचिये सोचिये। बिल्कुल सही। कर्णपाली का जुड़ा होना वनशागत लक्षण है जबकि तैरना आना उपारजित लक्षण है इसलिए दूसरा ओप्षन सही जवाब है तो आज हमने सीखा विकास से संबंदित कुछ महत्वपूर्ण पाते तथा वनशागत और उपारजित लक्षणों के बारे में झाल